तो आपने देखा किसानों की हालत क्या है और अगर आप ये सोच रहें कि किसान सस्ता प्यास बेच रहा है तो ग्रहकों को भी प्यास सस्ता मिलेगा तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं किसान जिस कीमत में प्यास बेशते हैं उससे 4-5 गुना ज्यादा कीमत पर आप और हम प्यास खरीदने को मजबूर है आपके प्लेट का सलाद हो या आपकी प्लेट की सबजी प्यास के बिना स्वाद ना के बराबर है पिछले साल प्यास की कीमत 100 रुपे किलो तक पहुँच गई थी इस साल प्यास की पैदावार अच्छी हुई है तो कीमत थोड़ी कम है लेकिन जो प्यास किसान 5 या 6 रुपे किलो बेच रहा है वो आपको 4-5 गुना महंगा मिल रहा है यानि 20-25 रुपे किलो अलग अलग क्वालिटी का प्यास होता है अलग अलग तरह का प्यास है 20 रुपे किलो फिलाल ये प्यास बता रहे हैं यहांपर मिल रहा है इनके साथ ही दूसरी रेडी यहांपर लगी हुई है इनके पास भी अलग क्वालिटी का प्यास है आप किस भाव प्यास बेच रहे हैं यहाँ पर किस भाव बेच रहे हैं सर, 20 रुपे, 20 रुपे किलो आप बेच रहे हैं, क्या अभी इसका भाव बढ़ा है प्यास का, घटा है पहले से, क्या भाव चलना भावाब? यह बात समझ से दूर है कि जो प्याज दिल्ली में ही किसान के खेत में 5-6 रुपे प्रती किलो के हिसाब से बिखता है वो बाजार में पहुंचते-पहुंचते 20-25 रुपे किलो कैसे हो जाता है दिल्ली के किसान को मंडी लाने ले जाने में कम खर्च करना पड़ता है लेकिन जो किसान, राजस्थान, मध्धप्रदेश या किसी दूसरे राज्य से लाकर प्याज बेचते हैं उनका हिसाब और भी खराब है दिल्ली की मंडी में राजस्थान के प्याज को 5 रुपे प्रती किलो का भाव मिल रहा है राजस्थान से प्याज लाने में 2 रुपे प्रती किलो का खर्च होता है ऐसे में राजस्थान के किसान को 1 किलो प्याज के सिर्फ 3 रुपे मिल रहे हैं जो लागत से बेहत कम है मध्यप्रदेश के प्याज की क्वालिटी सबसे अच्छी है दिल्ली की मंडी में MP के प्याज को 8 रुपे प्रती किलो तक का भाव मिल रहा है लेकिन MP से प्याज लाने में करीब 3 रुपे प्रती किलो का खर्च आ जाता है ऐसे में अच्छी क्वालिटी का प्याज होने के बावजूर MP के किसान की हालत दिल्ली के किसान की तरह ही है जब प्याज के भाव आस्मान छूते हैं तो उस वक्त किसान को इसका फाइदा नहीं मिलता और अब जब प्याज के भाव जमीन पर हैं तो ग्राहक को इसका फाइदा नहीं मिल रहा अनुराग धांडा, Zee Media, दिल्ली